हेलो फ्रेंड्स, आज का वीडियो बड़ा ही इंटरेस्टिंग होने वाला है क्योंकि आज हम allahabaduniversity के Geographypractical की बात करेंगे, क्योंकि हम लोगों ने पिछली वीडियो में 2.1 से 2.12 तक के क्वेश्चनों को सॉल्व किया था। आज उसी सीरियल में आगे बढ़ते हैं और आज पूरा प्रैक्टिकल ही सॉल्व करते हैं, क्योंकि बहुत से फ्रेंड्स के कमेंट भी आए कि यार भैया जो भी है हमारे प्रैक्टिकल पूरा करा दीजिए, हमारा प्रैक्टिकल बना नहीं है। तो किसी भी फ्रेंड्स को कोई भी पेशेंस रखने की बस केवल ज़रूरत है, किसी भी प्रकार की अवेयरनेस कुछ भी मतलब कि चिंता वगैरह की ज़रूरत नहीं है। तो आप लोग बस केवल पेशेंस रखिए और धैर्य बनाए रखिए और मेरे साथ लगे रहिए। तो जिस भी दोस्त को यदि कोई भी प्रॉब्लम आ रही है गांव तक, यार जो, जो भी व्यक्ति यदि गांव का है उस तक भी ये वीडियो पहुंचाइए। जितने भी ग्रुप हैं यार उसमें शेयर कीजिए कि उसका पूरा प्रैक्टिकल बन सके, क्योंकि इस वीडियो में हम पूरा प्रैक्टिकल ही सॉल्व कर देंगे। तो आइए हम प्रैक्टिकल को शुरू करते हैं ज़्यादा टाइम ना लेते हुए। तो यार इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा प्यार दीजिएगा तथा चैनल को लाइक सब्सक्राइब कमेंट जरूर कर दीजिए। एक बात और बता दें कि आपको इस वीडियो का पीडीएफ जो है एक नंबर दिया जाएगा लास्ट में, उसमें प्रोवाइड कर दिया जाएगा। आप उस नंबर पे मैसेज कर दीजिएगा तो आपको उस पर भी पीडीएफ मिल जाएगी। तो चलो वीडियो आगे बढ़ाते हैं। हमने 2.1 से क्वेश्चन हल किए थे, ये वाले तो इसी पे सॉल्यूशन करना है, इसी पे सॉल्व करने हैं। हमने 2.1 से क्वेश्चन थे, 2.1 से 2.12 तक के क्वेश्चनों को सॉल्व किया था। क्वेश्चन यहीं पे दिखा दें, हम बार बार आपको क्वेश्चन नहीं दिखाएंगे, ओनली फॉर सॉल्यूशन, ठीक है फ्रेंड्स। तो देख लीजिए, ठीक है। तो ऐसा कीजिए, हम आप लोगों को 2.3, आप लोगों के पास यदि प्रैक्टिकल फाइल होएगी उसी में बनाएंगे क्वेश्चन, तो आपके पास अवेलेबल होंगे ही, आप लोग क्वेश्चन उससे देख लीजिएगा, सॉल्यूशन मैं आपको प्रोवाइड करे दे रहा हूँ, ठीक है। क्वेश्चन नंबर हम लोगों ने बात की थी, पिछला क्वेश्चन था हमारा क्वेश्चन नंबर 2.7 है, यही था 2.12, यहाँ तक है। ये लास्ट क्वेश्चन था, इसमें कोऑर्डिनेट निकालना था, मतलब कि क्वार्टाइल जो कि चतुर्थक होता है हिंदी पे, हिंदी पे जिसको लिखना हो वो लिख सकता है, मतलब कि इन इंटर क्वार्टाइल रेंज, मतलब कि चतुर्थक, इसे हिंदी में चतुर्थक बोलते हैं, वो लिख सकता है। तो इसी वीडियो को आगे बढ़ाते हुए 2.13 ये क्वेश्चन, यदि आप लोगों को जिस भी व्यक्ति को, पर्सन को कोई भी प्रॉब्लम आ रही है, क्वेश्चन क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी क्या होती है, कैसे निकाली गई है, नहीं समझ में आ रही है, तो एक बार यार कांटेक्ट कर लीजिएगा, कमेंट कर दीजिएगा, आपको सॉल्यूशन बहुत जल्द ही प्रोवाइड कर दिया जाएगा, मतलब कि शॉर्ट वीडियो बना दिया जाएगा आपके लिए, तथा बहुत ही आप लोगों के लिए जितना भी मैं कर सकता हूँ यार उतना करूँगा। तो वीडियो यार लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो देखिए जैसे मैं बताने की कोशिश करता हूँ क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी क्या होती है। जो फ्रिक्वेंसी दी हो गई रियल फ्रिक्वेंसी जो होती है सेम फ्रिक्वेंसी क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी तो फर्स्ट फ्रिक्वेंसी। दूसरी जो फ्रिक्वेंसी निकाली जाती है उसमें ये वाला नंबर ऐड कर दिया जाता है, लिख दिया जाता है, ये नंबर ऐड कर दिया जाएगा, लिख दिया जाएगा। इसी प्रकार क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी आ गई है। इसमें जो रेंज क्या होती है, रेंज क्या होती है, मतलब क्लास इंटरवल क्या होता है, फ्रिक्वेंसी क्या होती है, क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी कहते हैं। क्वार्टाइल रेंज क्या होती है, इसमें Q three minus Q one by two, इसका फार्मूला ही होता है। एक इसका और फार्मूला होता है जो कि आप लोगों को यदि आप लोग इकोनॉमिक्स लिए होते तो उसमें पढ़ाया जाता स्टैटिक्स पे। ये टू पॉइंट फोर्टीन, इसमें यह भी है कि आप लोगों को कुछ बहुत बता दिया जाएगा, उसमें पीडीएफ पे आपको समझ में नहीं आएगा। जो भी समझ में नहीं यार भाई एक बार कमेंट जरूर करिएगा इस चैनल पे, आप लोगों को बहुत ही जल्द उसका सॉल्यूशन उस वीडियो का, वो भी डायग्राम नहीं समझ में आ रहा है क्योंकि आगे तो डायग्राम वाला ही पार्ट होएगा, वन पॉइंट वन वाला या तो टू पॉइंट ये पहले लिखने वाला है ना भी राइटिंग पार्ट है वो आप लोगों को पहले दिखा दिया जा रहा है। तो यार इस वीडियो को जितनी भी यदि आपको अच्छा लगे, यदि आप भाई दोस्त कोई भी हो उसको शेयर करना चाहते हो तो यार जल्दी से जल्दी शेयर करिएगा उसका भी, क्योंकि उसका भी लाभ हो सके, जिससे आप लोगों का भी हो सके और हमारा भी हो सके, ठीक है। तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब भी करते जाइएगा यार। आप लोगों को दिखा दिया जाता हूँ, आप लोग स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं यहाँ से, फुल स्क्रीन करके स्क्रीनशॉट भी ले लेंगे तो आपको समझ में आ जाएगी, पीडीएफ की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी आप लोगों को। वैसे भी पीडीएफ पता नहीं कितने लोग कमेंट करते हैं यार, सभी को तो देना पड़ेगा, टाइम लग सकता है पीडीएफ पे, लेकिन इसको तो आपको मिल ही जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ से आपका जितना भी राइटिंग पार्ट था वो समाप्त होता है। हम चलते हैं डायग्राम वाले पार्ट पे, ठीक है। ये है डायग्राम वाला फर्स्ट क्वेश्चन। भाई जो भी क्वेश्चन समझ में ना आए तो हमें बता दीजिएगा, आप लोगों को कमेंट में बताइएगा, हम दूसरा वीडियो तुरंत आपकी कमेंट के बहुत ही जल्द अवेलेबल कर देंगे कि आपका कमेंट आए उसके थोड़ी ही देर बाद उस वीडियो को अपलोड कर दिया जाएगा। क्योंकि आप लोगों का मेरा ये उद्देश्य है कि हमारा यदि भला हुआ है तो दो चार लोगों का और हो जाए, नहीं बना है तो उसका प्रैक्टिकल बन सके, जिससे कि उसको भी अच्छे मार्क्स मिल सकें।
जी है 2.3। इस डायग्राम को थोड़ी ध्यान से देखिएगा। टेम्परेचर, ये जो ओ डी एन एफ लिखा है ना, ये मंथ्स के नाम है, मंथ्स के। जैसे यहाँ पे जनवरी से स्टार्ट हुआ है, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, इसी प्रकार दिसंबर तक गया हुआ है। रेनफॉल है दर्शाई गई है, आप लोग इनको ज़रूर बनाइएगा। 2.6, ठीक है। बस यार भाई, जो नंबर आपको लास्ट में दिया जाएगा उस पर कॉल नहीं किया जाएगा, आपको पीडीएफ मिल जाएगी, बहुत ही जल्दी मिलेगी, आप उस पर कमेंट ना करें। बस थोड़े डायग्राम बड़े आएंगे यहाँ से, यहाँ से सेक्शन बी स्टार्ट होता है, वहाँ से तो डायग्राम बड़े ही बने हैं। ये पिछला क्वेश्चन है वो नहीं दिखेगा, इसको अच्छे तरीके से बनाइएगा। इस वीडियो को भी इसके लास्ट क्वेश्चन। यदि यार भाई आप लोगों को वीडियो अच्छा लगे चैनल पर कमेंट करिएगा तथा चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें यार। धन्यवाद।